नौ घंटे की पूछताछ के बाद शिवसेना सांसद संजय राउत को ईडी ने हिरासत में ले लिया है। पात्रा चौल जमीन घोटाले मामले में रविवार सुबह से ही संजय राउत से पूछताछ की जा रही थी। इस घोटाले में ईडी ने prevention of money laundering act के तहत केस दर्ज किया था, जिसका कनेक्शन अब जुड़ते जुड़ते संजय राउत के घर तक आ पहुंचा है। तो आखिर पात्रा चौल जमीन घोटाला है क्या और क्यों इस मामले में संजय राउत का नाम बार बार सामने आ रहा है, जानेंगे आज के हम इस वीडियो में। नमस्कार, मेरा नाम स्वर्णा और आप देख रहे हैं uncut. पात्रा चौल जमीन घोटाले की शुरुआत 2007 से हुई, जब गुरु आशीष कंस्ट्रक्शन कंपनी को पात्रा चौल का विकास करने का काम Maharashtra housing and area development authority की तरफ से दिया गया था। यह कंस्ट्रक्शन गोरेगांव के सिद्धार्थनगर में होना था, जिसमें प्रवीण राउत गुरु आशीष कंस्ट्रक्शन और housing development and infrastructure limited की मिली भगत से 1000 करोड़ से अधिक के घोटाले को अंजाम दिया गया। महाड़ा की सैंतालीस एकड़ जमीन में कुल छह सौ बहत्तर घर बने हैं। रीडेवलपमेंट के बाद गुरु आशीष कंपनी को साढ़े तीन हजार से ज्यादा फ्लैट बनाकर देने थे। महाड़ा के लिए फ्लैट्स बनाने के बाद बची हुई जमीन को प्राइवेट डेवलपर्स को बेचना था। चौदह साल के बाद भी कंपनी ने लोगों को फ्लैट्स बनाकर नहीं दिया है। आरोप है कि गुरु आशीष कंस्ट्रक्शन ने फ्लैट बनाने की बजाय सैंतालीस एकड़ की जमीन को नौ अलग-अलग बिल्डरों को बेच दिया, जिससे कंपनी को नौ सौ एक दशमलव सात नौ करोड़ रुपए की कमाई हुई। जांच में सामने आया है कि इस पूरे मामले में गुरु आशीष कंस्ट्रक्शन ने गैर कानूनी तरीके से एक हजार उनचालीस करोड़ रुपए की कमाई की। ग्यारह साल बाद मार्च 2018 में महाडा ने गुरु आशीष कंस्ट्रक्शन के खिलाफ एफआईआर दर्ज करवाई। मामला जो था वो इकोनॉमिक ऑफेंस विंग को दिया गया। ईओडब्ल्यू ने इस मामले में फरवरी 2020 में प्रवीण राउत को गिरफ्तार कर लिया। बताया जाता है कि जो प्रवीण राउत हैं वो संजय राउत के काफी करीबी हैं। Guru Ashish construction private limited housing development and infrastructure limited की सिस्टर कंपनी है। राकेश वधावन, सारांग वधावन और प्रवीण राउत एसडीआईएल में डायरेक्टर थे। प्रवीण राउत और वधावन बंधु वही हैं जिनका नाम पीएमसी बैंक घोटाले में भी आया था। दिसंबर 2020 में इस घोटाले से जुड़े मामले में प्रवीण राउत की बहत्तर करोड़ रुपए से ज्यादा की संपत्ति अटैच की गई थी। ईडी ने बताया था कि 2010 में प्रवीण राउत को इक्विटी बिक्री और लैंड डील के लिए पंचानवे करोड़ रुपए मिले थे। हालांकि कंपनी इस प्रोजेक्ट को पूरा नहीं कर पाया था। कुल मिलाकर प्रवीण राउत, राकेश वधावन और सारांग वधावन ने रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट के नाम पर करोड़ों रुपए का हेरफेर किया। इस मामले में ईडी ने प्रवीण राउत को और उसके करीबी सुजीत पाटकर से जुड़े ठिकानों पर छापेमारी भी की थी, जिसमें प्रवीण राउत को गिरफ्तार किया गया था और पाटकर का बयान दर्ज किया गया था। इसके बाद जिस सुजीत पाटकर का नाम सामने आया था उसका लिंक संजय राउत से जोड़ा जा रहा था। सुजीत संजय राउत का करीबी माना जाता है। इसके अलावा सुजीत पाटकर की एक वाइन ट्रेडिंग कंपनी है जिसमें संजय राउत की बेटी उसकी पार्टनर है।
बेटी के साथ ईडी ने पिछले साल संजय राउत की पत्नी वर्षा राउत से पीएमसी बैंक घोटाले और प्रवीण राउत की पत्नी माधुरी राउत से संबंधों को लेकर पूछताछ की थी। जांच में एक नई बात सामने आई थी, वो ये थी कि वर्षा राउत और माधुरी राउत अवनी कंस्ट्रक्शन में पार्टनर हैं। इस कंपनी में वर्षा राउत ने सिर्फ पाँच हजार छह सौ पच्चीस रुपए का कंट्रीब्यूशन किया था, जबकि इस कंपनी से उन्हें 12 लाख रुपए मिले थे। तो इस पूरे मामले में ईडी जो है वो पूरे राउत परिवार पर शिकंजा कसने में लगी हुई है। वहीं ईडी की कार्रवाई के कुछ ही देर बाद संजय राउत ने ट्वीट कर आरोप लगाते हुए लिखा कि उन्हें राजनीतिक प्रतिशोध के लिए निशाना बनाया जा रहा है, उनका हाथ किसी भी घोटाले में नहीं है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें uncut को।